Hello friends, welcome to mechanical tech Hindi. Friends, आज की इस वीडियो में Timing chain और Timing belt को आपस में कंपेयर करूंगा और आपको बताऊंगा कि Timing chain और Timing belt क्या होता है, कैसे काम करता है, इन दोनों के बीच में क्या डिफरेंस होता है और engine के लिए चेन और बेल्ट में से कौन सा सही होता है। तो फ्रेंड्स, वीडियो को पूरा देखें, वीडियो अच्छा लगे तो लाइक जरूर कर दें और चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कर ले। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। फ्रेंड्स, कहने को तो Timing chain और Timing belt दो अलग-अलग पार्ट होते हैं, लेकिन ये दोनों ही पार्ट engine में एक सेम फंक्शन को परफॉर्म करते हैं। अब देखिए, कुछ गाड़ियों के engine में Timing chain का यूज़ किया जाता है, वहीं कुछ गाड़ियों के engine में Timing belt का यूज़ किया जाता है। अब ऐसा क्यों होता है, आइए हम लोग इसे डिटेल में जानते हैं। अब फ्रेंड्स देखिए, engine में दो इंपॉर्टेंट कंपोनेंट होते हैं, एक है crankshaft और दूसरा है camshaft. अब जब crankshaft घूमता है तो जो crankshaft के साथ अटैच्ड पिस्टन है उसका भी रेसिप्रोकेटिंग मोशन यानी कि अप एंड डाउन मोशन होता है। वहीं दूसरी तरफ जो camshaft है, जब वो घूमता है, जब उसका रोटेशन होता है, तो उस वक्त जो हमारे engine के सिलेंडर में जो दो वाल्व होते हैं, इनटेक वाल्व और एग्जॉस्ट वाल्व, तो ये दोनों ही वाल्व camshaft के घूमने के वजह से ओपन और क्लोज होते हैं। अब फ्रेंड्स, ये जो crankshaft और camshaft का रोटेशन हो रहा है, तो इन दोनों ही रोटेशन में तालमेल होना जरूरी है, क्योंकि जब इन दोनों ही रोटेशन में तालमेल होता है तभी जो इनटेक वाल्व वो सही टाइम पे खुलता है, एयर और फ्यूल आता है, और एग्जॉस्ट वाल्व सही टाइम पे खुलता है और जो एग्जॉस्ट गैसेस है वो बाहर चली जाती है। अब इन दोनों ही रोटेशन में सामंजस्य बने रहे, तालमेल बने रहे, इसलिए Timing chain और Timing belt को इन दोनों ही कंपोनेंट के साथ यूज किया जाता है। और ये जो Timing chain है या फिर जो Timing belt है वो crankshaft और camshaft के साथ कनेक्टेड होता है। अब देखिए, जो crankshaft होता है जब वो घूमता है तो वो जो Timing chain हो या Timing belt हो वो उसे घुमाता है, और इस बदले में क्या होता है कि Timing chain और जो Timing belt होता है वो फर्दर camshaft को घुमाता है। तो इस तरफ से ये जो Timing chain है और जो Timing belt है वो काम करता है। अब देखिए, जो camshaft अपना काम परफॉर्म कर रहा है और जो crankshaft अपना काम कर रहा है, तो इससे हम लोग कहते हैं MECHANICAL timing. और ये टाइमिंग सही हो, एक्यूरेट हो, इसकी जिम्मेदारी होती है Timing chain या फिर Timing belt की। और Timing chain या Timing belt इन दोनों ही कंपोनेंट के बीच में यूज होके ये काम को अच्छी तरह से करते रहता है। अब फ्रेंड्स, ये जो सारा खेल है वो टाइमिंग का है, इसलिए ये जो बेल्ट और जो, जो हमारा चेन है इसके पहले में टाइमिंग लगाया जाता है और इन्हें Timing chain और Timing belt कहा जाता है। तो फ्रेंड्स, ये तो हो गया Timing chain और Timing belt कहाँ होता है और क्या काम करता है। चलिए अब इन दोनों ही टाइप के जो कंपोनेंट है उसके बारे में थोड़ा और डिटेल में जानते हैं। सबसे पहले हम लोग बात करते हैं Timing chain की।
फ्रेंड्स, जब Automobile Engine को बनाया गया तब से Automobile Engine में crankshaft के रोटेशनल पावर को camshaft में भेजने के लिए Timing chain का यूज़ किया जाता है। शुरू में Timing belt को नहीं बनाया गया था और हर एक गाड़ी के engine में Timing chain का ही यूज़ किया जाता था। अब फ्रेंड्स, जो Timing chain होता है वो मेटल का बना हुआ होता है और Timing chain का सबसे बड़ा खासियत ये है कि Timing chain का जो लाइफ होता है वो तब तक होता है जब तक आपकी गाड़ी का लाइफ होता है, यानी कि इन्हें आसानी से 2 लाख से 3 लाख किलोमीटर तक बिना किसी दिक्कत के यूज़ किया जा सकता है। हालांकि ये आइडियल कंडीशन है, बहुत ही रेयर कभी-कभी ऐसा होता है कि Timing chain बहुत पहले ही ख़राब हो जाता है, लेकिन ये सब कुछ डिपेंड करता है कि engine का ऑपरेशन कैसे है। वैसे लाइफ जो होता है इसका वो आपके गाड़ी के लाइफ तक ही होता है। हालांकि जो Timing chain होता है वहाँ पे एक कंपोनेंट होता है जो कि होता है Timing chain गाइड, जो कि काम आता है Timing chain को गाइड करने के लिए, और ये प्लास्टिक का बना हुआ होता है। और इस Timing chain गाइड को अक्सर 75,000 से 1 लाख किलोमीटर के बीच में एक बार चेंज किया जाता है, क्योंकि जो Timing chain गाइड है वो लगातार यूज होने से वो उसका वेयर एंड टेयर हो जाता है, वो घिस जाता है और अपने फंक्शन को परफॉर्म नहीं कर पाता है। फ्रेंड्स, Timing chain के साथ एक और दिक्कत ये है कि जो Timing chain होता है उसके वजह से जो engine का ऑपरेशन है वो बहुत ही नॉइजी हो जाया करता था पहले। इसके साथ ही engine से बहुत ज़्यादा साउंड आता था। हालांकि अभी का जो मॉडर्न engine है जहाँ पे Timing chain का यूज़ किया जाता है वहाँ पे जो मॉडिफिकेशन किया गया है उसके वजह से जो engine से साउंड आता है वो पहले के मुकाबले बहुत ही कम हो गया है। लेकिन इसके साथ Timing chain में एक और दिक्कत है कि अगर कभी Timing chain टूट जाए तो क्या होता है, डर ये रहता है कि पूरा का पूरा Timing chain टूट सकता है, जिसके वजह से अगर कभी ऐसा हो तो आपके गाड़ी का जो engine है उसके बहुत सारे इंपॉर्टेंट कंपोनेंट्स हैं वो डैमेज हो सकते हैं। तो इन सब कमियों को दूर करने के लिए Timing chain का एक अल्टरनेटिव ढूंढा गया और Timing belt को इंट्रोड्यूस किया गया। तो आइए अब हम लोग Timing belt के बारे में कुछ ज़रूरी चीज़ें जान लेते हैं। फ्रेंड्स, Timing belt को 1960 में Automobile Engine में इंट्रोड्यूस किया गया और तब से इन्हें लगातार engine में यूज़ किया जा रहा है। हालांकि ऐसा नहीं है कि तब से Timing chain का यूज़ बंद हो गया, आज भी बहुत सी गाड़ियों के engine में Timing chain का यूज़ किया जाता है। अपना जो Timing belt होता है वो रबर का बना हुआ होता है और रबर का बना होने की वजह से जो Timing belt का कॉस्ट होता है वो कम होता है as compare to timing chain. इसके साथ ही जो engine में Timing belt को लगाने से ये भी फ़ायदा हो गया कि जो engine का ऑपरेशन है वो नॉइज़ फ्रेंडली हो गया, यानी कि engine से आवाज़ बहुत ही कम आने लगा Timing belt यूज़ करने की वजह से। लेकिन Timing belt के साथ दिक्कत ये है कि जो Timing belt का लाइफ होता है वो Timing chain के मुकाबले बहुत ही कम होता है। अक्सर इनका जो लाइफ होता है वो 75,000 से लेकर 1 लाख किलोमीटर तक होता है।
और ये क्यों होता है ये भी मैं आपको टेक्निकली समझा देता हूँ। अब देखिए जो Timing chain होता है वो engine हाउसिंग के अंदर लगा हुआ होता है, जिस वजह से क्या होता है जो Timing chain है उसका engine ऑयल जिसे हम लोग मोबिल कहते हैं उसके वजह से लगातार लुब्रिकेशन होते रहता है, वो ड्राई नहीं होता है और इस वजह से Timing chain का लाइफ ज़्यादा होता है। लेकिन वहीं दूसरी तरफ जो Timing belt होता है वो engine हाउसिंग के बाहर होता है, ड्राई होता है, उसका किसी तरह लुब्रिकेशन नहीं होता है और लगातार जब यूज़ होते रहता है तो वो कहीं से कट फट जाता है और इस वजह से जो Timing belt का लाइफ होता है वो कम होता है। तो फ्रेंड्स ये था Timing chain और Timing belt. आपको क्या लगता है engine के लिए कौन सा पावर का जो सोर्स है वो सही है, Timing chain या फिर Timing belt? आप ये मुझे कमेंट करके जरूर बताएं। वीडियो अच्छा लगा तो इसे लाइक जरूर कर दें। वीडियो के बारे में और चैनल के बारे में अपनी राय आप मुझे कमेंट करके जरूर बताएं। इसके अलावा फ्रेंड्स अगर आप मेरे चैनल पर नए हो या अभी तक अपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन को भी दबा ले ताकि आने वाली इंपॉर्टेंट वीडियोस के अपडेट आपको नोटिफिकेशन के थ्रू मिलते रहे। मिलते हैं अगले वीडियो में। Thanks for watching this video. Good bye.